अस्सलामुअलैकुम। ये देखिए कितने क्रिस्पी है, आप समझ ही गए होंगे। तो ये है साबूदाना वड़ा। ये देखिए मैं खोलकर भी दिखा देती हूँ, बढ़िया से मज़ेदार से बने हैं। तो चलिए बनाते हैं आज की रेसिपी साबूदाना वड़ा, क्रिस्पी एकदम करारे, साधारण यानी ऑर्डिनरी इंग्रेडिएंट से एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी साबूदाना वड़ा बनाते हैं। चलिए, ये है तकरीबन आधा कप भरकर साबूदाने। इसे मैं एक घंटे पहले साफ पानी में डाल दी थी और आप देख सकते हैं कि साबूदाने से ऊपर ही है पानी, इस कदर ही डालना है और एक घंटे के लिए भिगाने रहने दीजिए। जब एक घंटा हो जाए तो इसे छान कर 10-15 मिनट के लिए छन्नी के ऊपर रख दीजिए। अब मैं आपको बता देती हूँ, ये देखिए वो उस साइड वाले सादे वाले हैं जो बिना फूले हुए और ये साइड वाले पानी में डालकर ये इस तरीके से फूल जाएंगे जैसे आपने देखे। ये है 35 ग्राम भुने हुए और सॉल्टेड सिंग। मैंने इसे थोड़ा सा हल्का कूट लिया था ये उखल में, फिर निकाल कर रख दिया और अब इसमें 3-4 हरी मिर्चियों को मैं उखल में कूट लेती हूँ और इसे इस तरीके से साइड पर रख देती हूँ। अब ये तकरीबन 5 मीडियम साइज के आलू हैं, बॉईल करे हुए हैं। सबसे पहले तो इन्हें मैश कर लीजिए हाथों की मदद से अच्छे से। नमक स्वाद अनुसार डाल दीजिए, मैंने 3/4 छोटे चाय का चम्मच डाला है। ये हरी मिर्ची कूटी हुई 1 छोटा चाय का चम्मच है। अच्छा, यहाँ पर मैंने खूब सारी बारीक कटी हुई kothmir डाल दी है, यानी कि हरा धनिया। और ये है सिंग भुनी हुई और कुटी हुई तकरीबन 2.5 टेबलस्पून थी। और इसमें डाल दीजिए तकरीबन आधा छोटा चाय का चम्मच चाट मसाला और 3/4 छोटे चाय का चम्मच भुना पिसा ज़ीरा पाउडर। अब ये सारी चीज़ों को बहुत ही अच्छे से मिक्स कर लीजिए हाथों की मदद से। अच्छा मिक्स हो जाना चाहिए आलू के अंदर। मुझे हल्का सा नमक कम लग रहा है तो मैं डालकर एडजस्ट कर कर मिक्स कर लेती हूँ। अब 10-15 मिनट से साइड पर नितारे हुए साबूदाने रखें, ये डाल दीजिए और थोड़ी सी बारीक कटी हुई kothmir भी डाल दीजिए, यानी कि हरा धनिया। और मैं थोड़ा सा है ना चाट मसाला और ज़्यादा डाल रही हूँ, ये टोटली ऑप्शनल है, आप आपके हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। अब इसे बहुत अच्छे से हल्के हाथ से मिक्स कर लीजिए। अच्छा, इसमें कुछ भी बाइंडिंग के लिए डालने की ज़रूरत नहीं है, जी हाँ, लेकिन तब भी बहुत ही अच्छे बनेंगे, फूटेंगे नहीं और क्रिस्पी बनेंगे इंशाल्लाह। साइड पर तेल गरम करने रख दीजिए और यहाँ एक मिक्सचर ले लीजिए, उसको थोड़ा सा छोटा सा पोर्शन लीजिएगा, बॉल बना दीजिए और इस तरीके से चपटा कर दीजिए और ये बन गया हमारा एक वड़ा और इसे साइड पर रख दीजिए। इसी तरीके से सारे हमारे साबूदाने वड़े बना लीजिए। अच्छा, आप इसे बनाकर, ये जो आप अभी ये बना रहे हो, पेटिस का जो शेप दे रहे हो वड़े का, ये आप बनाकर नहीं रख सकते ऐसा। आपको टाइम पर ही ये सारी चीज़ों को मिक्स करना है। साबूदाने को भी आप टाइम पर ही मिक्स कीजिए, सब मसाले डालिए जो भी थोड़े बहुत है और नमक वमक डालकर मिक्स कर कर तेल एक साइड पर रख दीजिए और इसके ये इस तरीके से सारे वड़े बना लीजिए और उसी समय गर्मा गर्म फ्राई कर लीजिए। तो चलिए मैंने बना लिए हैं।
अब चूल्हा मीडियम कर दीजिए और बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बोलकर आप पहले एक डाल दीजिए। इसे चलाइएगा मत, बिल्कुल भी टच मत कीजिए, एक मिनट तक होने दीजिए। जब एक मिनट हो जाए तो उलट पलट करते जाए मीडियम आंच पर और इसे लाइट गोल्डन ब्राउन होए तक फ्राई कर लीजिए। जब अच्छा फ्राई हो जाए और लाइट गोल्डन ब्राउन हो जाए तो इसे निकाल कर नितार कर टिश्यू पेपर पर मत रखिएगा, नहीं तो सौगी हो जाएंगे। इन्हें डायरेक्टली छन्नी है उसके ऊपर रख दीजिएगा और पतीली छन्नी के नीचे रख दीजिएगा। अच्छा, इसी तरीके से आप बैचेस में फ्राई कर लीजिए, लेकिन मैं आपको यहाँ एडवाइस करूंगी आप पहले एक डालिए, आधा मिनट रुक जाइए, फिर दूसरा डालिए, सो that एक दूसरे में चिटकेंगे नहीं। क्योंकि क्या होगा ना, अगर एक दूसरे में चिटकेंगे और आप उन्हें बाय मिस्टेक उलट पलट कर दोगे तो वो चिटक कर फूट भी सकते हैं। तो आप देख रहे हैं कि मैं पहला एक डाल रही हूँ, उसे थोड़ा सा फ्राई हो जाने दे रही हूँ आधे मिनट, उसके बाद दूसरा डाल रही हूँ, उसके बाद थोड़ा वो फ्राई हो जाए तो आप तीसरा भी डाल सकते हैं। सो that क्या है ना, एक दूसरे में चिटके ना, चिटक जाएंगे तो फूट सकते हैं। और आप देख रहे हैं कि कितने बढ़िया से फूले फूले से बने माशाल्लाह। ये आप देख सकते हैं कितने क्रिस्पी और करारे बने माशाल्लाह। और ये काफ़ी देर तक रहेंगे क्योंकि एक ही आंच पर, मीडियम आंच पर इन्हें फ्राई कीजिएगा। ये देखिए माशाल्लाह। अच्छा, इसमें हरी मिर्चियाँ अपने स्वाद अनुसार डालिएगा, नमक एडजस्ट कर लीजिए और जो मिर्च का मीज़ान तो आप आपके हिसाब से डालेंगे, लेकिन जो मैंने चाट मसाला डाला है वो भी आप आपके हिसाब से डालिएगा, नहीं तो आप वो स्किप भी कर सकते हो, लेकिन अच्छा टेस्ट आता है। दूसरी बात, जो सिंग डाली है मैंने, सिंग दाना बहुत ही डिलीशियस टेस्ट देता है, बहुत मज़ा आएगा, ज़रूर डालिएगा। वैसे ये सिंग दाना रेडीमेड मिलता है तो रेडीमेड ही ले लीजिए और थोड़ा सा घर पे कूट लीजिएगा, और आप ना कूटना चाहें तो मत कूटिएगा। तो ये बन गए हमारे बढ़िया से मज़ेदार से super crispy delicious sabudana vada. अच्छा, आप इसे हरी चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं। मैं तो बहुत बार बनाती हूँ, तो कभी हरी चटनी है, कभी टमाटर सॉस है। हरी चटनी की लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर है। इसी तरीके से मैंने बहुत सारी रमज़ान की रेसिपीज़ भी बनाई है, उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन के अंदर है, आप वहाँ चेक कर लीजिएगा।
तो है ना मजेदार रेसिपी आज की। अगर आप ये वाली रेसिपी बनाएं तो मेरे साथ इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में जरूर शेयर कीजिएगा अपने कमेंट्स। मुझे आपके कमेंट्स पढ़ने बहुत अच्छे लगते हैं। रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक जरूर कीजिए और उससे ज्यादा अच्छी लगे तो अपने फैमिली और फ्रेंड्स में इस वाले वीडियो के लिंक जरूर फॉरवर्ड कीजिएगा। फिर से हाजिर होंगी नई शानदार दमदार रेसिपी के साथ। अंटिल then take care, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।